तो आज हम जानने वाले हैं कि जब भी कोई भी नए बेवी का जनम होता है या फिर कोई भी न्यूबॉर्ण बेवी होती है तो डॉक्टर्स क्या करते हैं कि उसे चेक करता है कि आखिर का जो बेवी है वो हेल्दी है या फिर नहीं है उसमें बेवी के साइज आई हो गया या इसका टेम्प्रेचर कितना यह सब इस वीडियो में यही देखेंगे कि आखिरकार कितना जो है वह नॉर्मल होता है जिससे कि आप भी इसका फाइदा उठा सकते हैं तो कुछ-कुछ हमारे इंस्ट्रुमेंट्स होते हैं जिसके जरी होते हैं बच्चों को चेक करते हैं को से उसे क्या completo कि यो बोरण रहा है उसका क्या स्टेटस हो रहा है क्या वह हेल्दी है या फिर नहीं है तो हम सारे Parameters देखेंगे कौनink़े Parameters वह हमें Newborn baby में देखना होता या फिर नयजन में बच्चों में हमें देखना होता है जिससे कहां पता कर सके कि हाँ Baby healthy हो या फिर नहीं है तो सबसे कहले हम क्या करते हैं कि हम जान लें है वायडर वायतल्स के वायडर्स न्यूबोर्न देबेड़ वो कौन-कौन से थे होते हैं तो इसमें ज centuries में जो ते हैं यह अर्डरेट हस्य प्रिश साइन है कि कोई न्यूबोर्ण हुआ कोई कैसे करन देखाते इन लेकिन इसके अलावा भी एक sign को और add किया गया है जो कि हमारा कौण सा आता है हमारा add किया गया है pain पेन एक अलग तरह से add किया गया कि क्या बच्चे को pain feel होता है या नहीं होता उसे अगर हम कोई pin चुभाते हैं फिर हल्का सब्सक्राइब कहीं करते हैं सब से बहुता है तो जो बच्चो का जो नॉर्मल टेंप्रेचर होता क्योंकि हम टेंप्रेचर को क्या करते हैं मैं एफिर डिकरी फरयानाईट में चेक कर सकते हैं…. जो तेंप्रेचर चैक करते हैं… जैसे अगर आप कोई साथ से नॉरमल अगर अब थ्रा मिटर नोगे तो इसमें क्यों होता कि कभी-कभी चेंज करने का रहता कि हां यहीं चेक है कर सकते हो या फिरह आप टीगरी फेर देख से कि हम डेल वह देग नेखते हैं कि हां बहुत इसे कि ना चैते हां कि कितना या आपका normal होता है अगर इससे ज्यादा हो गया या फिर कम हो गया तो उसमें क्या है कि हाँ बच्चे में कोई दिक्कत है अगर heart rate के बात करें तो अगर बच्चा बिल्कुल resting में है कि हाँ मतला राम से जागा हुआ है वो थोड़ी बहुत अपना हलचल कर रहा है तो उसके अ 50 beats per minute अगा अगर हम respiratory rate के बात करें कि एक मिनट में बेबी को कितना सास लेना चाहिए उस्टो नॉर्मल हमारे rate जो होता है वह हमारा कितना होता वह हमारा होता 30 से लेकर 60 breathe per minute और blood pressure Blood pressure जो होता हो दो तरह का होता है एक होता शिस्टोलिक प्रेशर और अपन में हम लिखते हैं डास्तोलिक ब्लेट प्रेशर तो वह हमारा कितना होना चाहिए 60-40 ऐम होती इतना अगर प्रेशर यह आपके चार्ठ joha में वाइटल साइन्स है जिससे हम पता कर सकते कि हाँ बेवी जो है वो नॉर्मल है या फिर नहीं है इसके अलावा भी हमारे पाद कुछ साइन्स होते हैं जो कि हमाई जो है वो बच्चों में चिक करने होते हैं जैसे कि उसका वेट कितना है हाइट कितना है आर बीसी काउंट लेकर के तीन पर नौ किलो से थोड़ा सा सौ ग्राम कम इतना घर जो है बच्चे का वेट है तो नौर्मल है हाँ कई सारे बच्चों क्या होता है इससे कम होता या फिससे ज्यादा तो बहुत रही होता है पर हाँ अगर धाई किलो से भी कम है तो हाँ बच्चे में थोड़ी सी मतलब की दिक्कत है तो थोड़ा सा उसे जो है वो डॉक्टर के देख रेक में रखना पड़ता है हाइट की बात करें तो पैंताली से पच्पन सेंटिमीटर नौर्मल होता है आर बीसी काउंट जो कितना कितना है वह 90-100% तो यह सारे के सारे वाइटल साइन की कोई भी जो है वह नया बच्चे का जनव होता है तो इन सबी चीजों को हो जो है वह डॉक्टर चेक करते हैं कि आकरकार जो है नौर्मल है यह नहीं है कोई भी दिक्कत होती है उसे क्या करते हैं डॉक्टर अपने काम करने वालोग है तो सभी कोई इन सब चीज के जानकारे होना चाहिए कि अखिरकार उनका बेबी हेल्दी है या फिन नहीं है तो इन सबी साइन से हम आसानी से पता कर सकते हैं थैंक्स पर वाचिंग